हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Manish Jha. दोस्तों ये मेरा चैनल है, अगर आप न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। तो चलिए चलते हैं न्यू वीडियो की तरफ। हेलो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को जो पैन और aadhar card link कैसे होता है और लिंक है कि नहीं है वो दोनों स्टेप मैं चेक करके बताऊंगा आपको, ताकि सबसे ज़्यादा बेस्ट बोलते हैं ना, आपको यहाँ वहाँ जा कर के भटक करके कुछ किसी को एक्स्ट्रा पैसा देने की ज़रूरत ना पड़े दोस्तों। ये काम आप खुद घर पे कर सकते हैं और जो गवर्नमेंट का चार्जेस है उतना payment भर के आप इजीली घर बैठे कर सकते हैं। तो मैं आपको इसके लिए इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हेल्प करना चाहता हूँ और आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगेगा दोस्तों तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो सबसे पहले मैं pan number डाल रहा हूँ, तो आपको भी अपना pan number डालना है। pan number डालने के बाद आप चेक करिए कि आपका जो aadhar नंबर है वो आपको एंटर करना होगा। तो सबसे पहले आप क्या करोगे दोस्तों, ई फिलिंग के जो ई पोर्टल है डॉट इनकम टैक्स वाला, उस पर आओगे। यहाँ पे आने के बाद हम link status पे जाते हैं, जो होम पे, ये देखिए होम है। यहाँ पे आप link aadhar status का ऑप्शन है। सबसे पहले आप चेक करोगे कि आपका ऑलरेडी लिंक है कि नहीं, क्योंकि कभी-कभी जैसे पहले हमने बनाया था तो 2020 के बाद जिन्होंने बनाया हुआ है तो उनका ऑलरेडी किसी-किसी का लिंक भी दिख रहा है, तो उस केस में आपको payment करने की ज़रूरत नहीं है, तो ऑलरेडी लिंक्ड दिखेगा दोस्तों। तो सबसे पहले आप link status चेक करें एंड then आप आगे प्रोसेस करें। अगर लिंक है तो ही करें, और लिंक नहीं दिखाएगा तो आगे ये प्रोसेस करिए, अगर लिंक शो हो रहा है तो आप मत करिए। तो यहाँ आप देख रहे हो मैं इधर से aadhar number and pan number डाल रहा हूँ। यहाँ आप देख रहे हो दोस्तों कि लिंक नहीं है, इस केस में हमें लिंक करना होगा। तो link aadhar पे मैंने क्लिक किया, आप देख सकते हो यहाँ पे हमें pan number डालना है। सेकंड ऑप्शन जो है वो मैं अभी aadhar नंबर डाल रहा हूँ, then we will do validate. तो इस तरीके से हम वैलिडेट करेंगे। यहाँ पे देखिए कुछ तो इश्यू आ रहा है, सो यहाँ पे समथिंग वेंट रॉन्ग लिखा हुआ है, but again we will do the, यहाँ पे देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे दिख रहा है payment details not found. So first हमें क्या करना होगा, उन्हें payment करना होगा। तो we will continue to do pay the e pay tax. तो अभी न्यू मेथड न्यू चेंज हो चुका है सब कुछ। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि आपको pan number वापस एंटर करना है। यहाँ पे pan number डालने के बाद आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालिए।
Eight one zero eight six six zero eight six three nine zero seven three.
तो इस तरीके से दोस्तों हमने अपना मोबाइल नंबर डाला एंड then हम कंटिन्यू करेंगे। अभी आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा जो आपने डाला है उस पर ओटीपी आएगा, तो वो ओटीपी आपको एंटर करना है।
इस तरीके से हम ये देखिए आप दोस्तों यहाँ पे दिख रहा है you have successfully verified through mobile OTP. So अभी आपका नाम आ गया और आपका यहाँ PAN number, then you will do continue. अब कंटिन्यू करेंगे हम। यहाँ पे आप देख रहे हो तो हमें चालान जो सिलेक्ट करना है वहाँ पे इनकम टैक्स, इनकम टैक्स में आने के बाद हमें सिलेक्ट करना है दोस्तों जो हमारा असेसमेंट ईयर है वो सिलेक्ट कर लेंगे, लाइक, uh, लेटेस्ट सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे जो माइनर हेड है वो अदर रिसिप्ट 500 हमें सिलेक्ट करना है। ये याद रखिए, ये सारे ऑप्शंस में से आपको कहीं धोखा नहीं खाना। तो सबसे पहले हमने क्या किया, इनकम टैक्स वाला सिलेक्ट किया, वहाँ पे आके आपका जो करंट असेसमेंट ईयर है वो सिलेक्ट करिए एंड then आपको अदर रिसिप्ट यहाँ से नीचे जा करके सिलेक्ट करना है। ये करने के बाद आप यहाँ पे देखिए कि क्या रीज़न है क्यों आप इतने लेट कर रहे हो, यहाँ पे वो पूछा जा रहा है। तो हम यहाँ पे डालेंगे fee for delay in linking pan with Aadhaar. तो हमने थोड़ा लेट कर दिया है, वहाँ पे ऑप्शन है, तो ये पहला वाला आपको ऑप्शन सिलेक्ट करना है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ देखोगे आपको थाउजेंड रुपीज़ का चालान आएगा। इस चालान को आपको कंटिन्यू करना है। यहाँ पे आप देख रहे हो इतने number of, uh, payment gateways, so आप कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। तो,
Union Bank.
तो यहाँ पे हम डेबिट कार्ड का ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल डेबिट कार्ड में हम देख रहे हैं तो डेबिट कार्ड में ऑप्शंस नहीं दिया हुआ है ज़्यादा बैंकों का। सो हम नेट बैंकिंग की तरफ, uh, ट्राई करते हैं। नेट बैंकिंग में, uh, मैं लॉगिन करके चेक करना चाहूँगा दोस्तों। तो मैं यहाँ पे आर टी जी एस दिया हुआ है और भी ऑप्शंस दिए हुए हैं। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे,
हाँ सिक्स डबल थ्री वन ना। हम्म।
सबसे पहले हम वहाँ पे करेंगे चेक। चलिए मैं नेट बैंकिंग के थ्रू अदर बैंक्स दिया हुआ है तो मैं अदर बैंक पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे मैं यूनियन बैंक सेलेक्ट कर रहा हूँ। For example if I have Union Bank, तो आपके जो भी बैंक्स रहेंगे आप सेलेक्ट करिए। यहाँ पे कंटिन्यू किया दोस्तों, तो यहाँ पे आपको पे नाउ पे आना है। पे नाउ करेंगे हम। ये आपका जो पोर्टल है रीडायरेक्ट होगा सबमिट टू बैंक। अब आपको अपने नेट बैंकिंग के थ्रू payment करना है, तो जो भी आपका नेट बैंकिंग होगा उसके थ्रू आप payment करिए। सो दोस्तों देखा आपने किस तरीके से इजी है एंड then काफ़ी जल्दी हो जाता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ फॉर pan aadhar link, इस तरीके से थाउजेंड रुपीज़ हमें पे करने होंगे।
देन आपको ये सबमिट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका हो गया payment. तो payment होने के बाद आप सबसे पहले क्या करोगे, डाउनलोड एज पीडीएफ कर लिया। यहाँ पे देख लीजिए आपका चालान सक्सेसफुली अपने आप रीडायरेक्ट, जैसे payment हो जाता है तो यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएगा। रीडायरेक्ट होने के बाद आपको ये जो चालान डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया है दोस्तों, तो सबसे पहले आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा चालान इज़ रेडी। तो मैं आपको दिखाता हूँ चालान दिखता कैसा है, किस तरीके से रहता है। तो ये चालान सबसे पहले आप जैसे payment करेंगे संभाल के रखिए, इन केस ये थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे दिख रहा है आपको, आपने पे किया हुआ है जो delay pan linking with Aadhaar है। तो ये ही स्लिप आगे इन केस अगर आपका लिंक नहीं हो पाता है किसी कारणवश, तो ये स्लिप संभाल के रखिए ताकि आप आगे जा कर के प्रोसेस कर सकते हैं। Thank you दोस्तों। तो सबसे पहले यहाँ हमारा payment हो गया। देन हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले अभी चेक करेंगे, मेक अनदर payment. तो सबसे पहले हम यहाँ पे कुछ नहीं करने वाले हैं। अब जाकर हम देखेंगे कि हमारा payment जो हुआ है वो तुरंत वेरीफाई होता है। मोस्टली दोस्तों पहले कुछ दिन पहले ना दो तीन दिन लगते थे वेरीफाई होने में। तो लेट्स सी, हम चेक करके देखते हैं, अगर हमारा अगर तुरंत payment वेरीफाई हो जाएगा तो हम लिंकिंग के लिए भी तुरंत डाल देंगे। ये जो प्रोसेस था पहले खाली payment भरने का था, जो हम पेनल्टीज पे कर रहे हैं उसके लिए ये था। अब हम देखेंगे कि हमारा जो payment था वो payment हो चुका है और ये गवर्नमेंट ने वेरीफाई किया है कि नहीं। अगर इनकेस वेरीफाई नहीं दिखता है दोस्तों तो आपको कम से कम 24 घंटा रुकना है एंड देन सेकेंड डे यहाँ पे दिया हुआ है कि 24 घंटा, यहाँ पे देखिए कंटिन्यू, यहाँ पे वापस अभी दिखा रहा है कि payment करने का ऑप्शन आ रहा है, means it is not verified. ठीक है, तो यहाँ पे आपको एटलीस्ट 24 आवर्स रुक के चेक करिए एंड देन अगर आपको दिखेगा कि यहाँ पे ऑलरेडी payment है, for example payment details already यहाँ पे आपको शो होंगे कि ये चालान जो आपने भरा हुआ है वो यहाँ पे शो होगा। अगर वो दिखता है then you don't need to pay anything and then आप सिंपल सा आगे वेरीफाई करके आप aadhaar pan link कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि और भी ज़रूरतमंदों को ये काम आ सके। धन्यवाद दोस्तों।